तो भाई साहब गाना को रिलीज हुए तो 10 दिन बीत गया, लेकिन Pawan Singh के भौकाल के सामने कोई भोजपुरी का सिंगर या फिर भारत का सिंगर तो टिकेगा नहीं। और स्थिति ये है कि 10 दिन बाद भी YouTube के म्यूजिक सेक्शन में नंबर 1 पर जो गाना ट्रेंड कर रहा है वो गाना है Pawan Singh का chumma, और लमसम 42 मिलियन यानी कि 4 करोड़ 20 लाख लोग उस गाने को देख चुके हैं। फिल्म भी अभी थिएटर में चल रहा है, लेकिन फिल्म से ज्यादा अगर कोई चीज चर्चा में है तो वो है Pawan Singh का chumma गाना। तृप्ति डिमरी और राजकुमार राव तो जहां भी जा रहे हैं Pawan Singh का तारीफ कर रहे हैं, कह रहे हैं कि ऐसा सुपरस्टार तो हमने देखा ही नहीं। राजकुमार राव अपने हर इंटरव्यू में जाकर लखनऊ यूनिवर्सिटी का किस्सा सुना रहे हैं, बता रहे हैं कि कैसे लखनऊ यूनिवर्सिटी में जब वो Pawan Singh के साथ गाने का प्रमोशन करने गए थे तब उन्होंने ऐसा क्रेज किसी सुपरस्टार के लिए देखा जिसको देखकर वो एकदम से हतप्रभ रह गए। और विक्की और विद्या की वो वाली वीडियो फिल्म का नाम है, गाने का नाम है chumma। और अगर आपको बोल याद नहीं है तब हम आपको बोल बता देते हैं। बोल है कि ओ मेरी क्यूटी सेंड कर होठों की फोटो, मैं मिस करूं chumma तेरा। Pawan Singh एक भोजपुरी का आदमी जिस भाषा को इसलिए बदनाम किया गया कि साया चोली पेटीकोट ब्लाउज के अलावा इस भाषा में तो कुछ है ही नहीं, वो गाना 10 दिन बाद अगर YouTube के म्यूजिक सेक्शन के नंबर 1 के ट्रेंडिंग लिस्ट में आ जाए तब इस बात पर खबर भी बननी चाहिए, चर्चा भी होनी चाहिए और इस बात को लेकर लोगों को उत्सुक भी होना चाहिए कि देखिए हमारे भाषा का आदमी कहां से कहां पहुंच गया। ये वही Pawan Singh है जो आरा में कभी साइकिल पर बैठकर अपने चाचा के साथ रात के जगराता में काम करने जाते थे, रात भर का 500 रुपया मिलता था, और उसी Pawan Singh को पूरा भारत अभी सुन रहा है और पसंद इतना कर रहा है कि गाने के रिलीज होने के लमसम 10 दिन के बाद गाना फिर से नंबर 1 पर ट्रेंड करने कर रहा है और Pawan Singh का तो कोई जवाब ही नहीं है। एक हमको इंटरव्यू याद आ रहा है राजकुमार राव का, एबीपी न्यूज पर वो इंटरव्यू दे रहे थे। पत्रकार ने सवाल पूछा, बताइए राजकुमार जी Pawan Singh के साथ काम करके कैसा लगा? राजकुमार बिना भी एक सेकंड का देरी लगाए कहते हैं कि देखिए Pawan Singh तो भाई Pawan Singh है, हम उनके साथ जहां जहां प्रमोशन करने गए वहां पर हमको लगा कि बिहार, यूपी, झारखंड और हिंदी बेल्ट जहां जहां पर भी लोग भोजपुरी सुनते हैं वहां पर उनसे बड़ा कोई सुपरस्टार नहीं है। और ये बात बार-बार इसीलिए हम रिपीट करते रहते हैं ताकि लोगों तक इस बात का संदेश पहुंचे कि जिस भोजपुरी को बदनाम किया गया, कहा गया कि इनके पास क्रिंज कंटेंट है, कहा गया कि इनका गायक तो बिना लिरिक्स का गाना गाता है, उसके गाना में महिलाओं के अंग का जिक्र होता है, वही Pawan Singh अब जब बॉलीवुड में अपना नाम कमा रहे हैं, बॉलीवुड वाले अब चाहते हैं कि हर फिल्म में कम से कम एक गाना Pawan Singh का हो, तब भोजपुरी पर बात करना जरूरी हो जाता है।
यूं तो भोजपुरी के कई सुपरस्टार बॉलीवुड में गाना गा चुके हैं, बॉलीवुड के कई सुपरस्टार भोजपुरी सिनेमा में काम कर चुके हैं, लेकिन पवन ने जो ऑरा और पवन ने जो ओहदा भोजपुरी को दिया वो शायद किसी सुपरस्टार ने नहीं दिया होगा। पावर स्टार उनको भोजपुरी में कहा जाता है और तृप्ति डिमरी से लेकर राजकुमार राव तक टी सीरीज वाले कह रहे हैं कि अगर वाकई में पावर स्टार शब्द का प्रयोग करना है तो pawan singh के लिए ही करिए, क्योंकि उस आदमी में कुछ अनोखा है, कुछ खास है। मिला जुला कर दो गाना आया है, एक स्त्री टू का आई नहीं और दूसरा vicky vidya ka woh wala video का chumma, और क्रेज ऐसा है जिसका कोई हिसाब नहीं है। सिनेमा हॉल में लोग जाते तो हैं विकी और विद्या की वो वाली वीडियो फिल्म देखने, लेकिन फिल्म के लास्ट में पवन का गाना आता है और क्रेज ऐसा है कि फिल्म खत्म होने के बाद लोग अपने सीट पर बैठकर बस इस बात का इंतजार कर रहे होते हैं कि पवन का गाना आएगा, हम गाना सुनेंगे, हमको सुनकर मजा आएगा, थोड़ा हूटिंग करेंगे और चिल्लाकर हंसते हुए परिवार वालों के साथ निकल जाएंगे। ये pawan singh ने कमा कर दिखाया है और ये उन तमाम लोगों के मुंह पर तमाचे जैसा है जिनको लगता था कि भोजपुरी के पास गायकार नहीं है, भोजपुरी के पास सुर और ताल नहीं है और भोजपुरी को अगर मौका दिया जाए तब भी वो लोग अच्छा नहीं कर पाएंगे। बाकी pawan singh का गाना यूं ही ट्रेंड करता रहे, भोजपुरी का नाम बढ़ता रहे और यूं ही भोजपुरी के सारे कलाकार अपना छाप जाकर पूरे भारत भर में छोड़ते रहे, यही हमारी कामना है। आपका इस पर क्या विचार है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।